बिहार में स्थानीय निकायों के चुनाव पर पटना हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। रोक किन वजह से लगाई है, इस बारे में हमारे साथ हैं याचिकाकर्ता के वकील senior advocate why we गिरी साहब। गिरी साहब, ये बड़ा झटका है, बिहार में चुनाव प्रचार भी चल रहा था, सारी चीजें, नोटिफिकेशन जारी हो गया, कोर्ट ने किन आधार पर यह मामला रोका है और आपकी याचिका में क्या क्या था?
देखिए, हमारी याचिका में बेसिकली, बेसिकली जो इशू हम लोगों ने रेज किया था कि जो supreme court का जजमेंट कृष्णामूर्ति और घावली के केस में डिसाइड हुआ है ट्रिपल टेस्ट, वो bihar goverment या बिहार स्टेट इलेक्शन कमीशन ने फॉलो नहीं किया है। जब तक ये फॉलो नहीं करेगा, किया जाएगा, तब तक पंचायत में अथवा म्यूनिसिपैलिटी में रिजर्वेशन, अ, नहीं हो सकता है। रिजर्वेशन पर कोई प्रतिबंध नहीं है, लेकिन रिजर्वेशन हो, करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रक्रिया है। उसके लिए supreme court ने अपने दोनों आदेश में जो उसका रेफर किया और, और भी जजमेंट है उसमें, अ, व्यवस्था दी है कि ट्रिपल टेस्ट करने के लिए जैसे म्यूनिसिपैलिटी में पॉलिटिकल बैकवर्डनेस देखना है, किस जाति का, किस समाज का पॉलिटिकल बैकवर्डनेस है, मतलब उस जाति का रिप्रेजेंटेशन म्यूनिसिपल एरिया में या ग्राम पंचायत में कम है, नगण्य है, उसको पॉलिटिकल बैकवर्डनेस कहते हैं। supreme court ने यह भी कहा है कि आर्टिकल फोर्टीन, आर्टि-, नो, आर्टिकल 15 और 16 का रिजर्वेशन है वो एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए है और वो सर्विस के संदर्भ में है, जिसके लिए मंडल कमीशन वगैरह बैठा था और जिसका नोटिफिकेशन बैकवर्ड कमीशन हर स्टेट अपना कमीशन एक रखे हुए है, उस कमीशन के अनुसार जो रिकमेंड होता है वो लिस्ट बनता है। उस लिस्ट का उपयोग म्यूनिसिपल चुनाव के उपयोग में नहीं किया जा सकता है। उसके लिए डेडिकेटेड कमीशन अलग से बनाना होगा और प्रत्येक चुनाव के पहले लोकल बॉडीज का, ईच लोकल बॉडीज में किसका क्या रिप्रेजेंटेशन है उसके डाटा कलेक्शन करना होगा और उसके बाद डेडिकेटेड कमीशन है वो रिकमेंड करेगा कि किस जाति या समाज का या क्लास ऑफ पर्सन्स का रिप्रेजेंटेशन पॉलिटिकली कम है, in other words which caste is politically backward. और उस रिकमेंडेशन के आधार पर जैसा रिकमेंडेशन होगा वैसा सीट का रिजर्वेशन होगा और तब चुनाव होगा।
आपने किस ग्राउंड पे चैलेंज किया था इस चुनाव नोटिफिकेशन?
म-, बिल्कुल यही, यही ग्राउंड था कि supreme court का जो डायरेक्शन है, जो लॉ है, हर इंस्टीट्यूशन पर बाइंडिंग है, वो बिहार सरकार और बिहार स्टेट कमीशन ने नहीं फॉलो किया है। और जो सर्विस के लिए बैकवर्ड का लिस्ट बना हुआ है, एक्सट्रीमली बैकवर्ड कह लीजिए, जनरल बैकवर्ड कह लीजिए, अदर बैकवर्ड क्लास कह लीजिए, उस लिस्ट का उपयोग किया गया है, वो वर्जित है, वो नहीं किया जा सकता, वो अवैधानिक है। सो highcourt ने इसी को, इस पॉइंट को एक्सेप्ट किया और highcourt ने कहा कि सरकार की दलील जो दी गई है कि एक्सट्रीमली बैकवर्ड या बैकवर्ड कमीशन का जो लिस्ट बनाया गया है बिहार में, उस लिस्ट का उपयोग हमने से ही ये काम किया है और चूंकि एडिशनल, चूंकि एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास का हमने अलग से बना दिया है, तो पर्पस कृष्णमूर्ति केस का ऑब्जेक्ट सर्व हो गया है। यही मेनली आर्गुमेंट स्टेट का था। तो माननीय न्यायालय चीफ जस्टिस कर, जस्टिस करोल और एस कुमार साहब का खंडपीठ ने इस, इस बात को नहीं माना, एक्सेप्ट नहीं किया। उन्होंने स्पेसिफिक लिखा है कि बिहार बैकवर्ड कमीशन या एक्सट्रीमली बैकवर्ड कमीशन का जो लिस्ट बना है वो लिस्ट केवल सर्विस में या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के एडमिशन में ही उपयोग हो सकता है। जहाँ तक म्यूनिसिपैलिटी में रिजर्वेशन का सवाल है कि इसके लिए सेपरेट डेडिकेशन कमीशन बनाना होगा और उस ब-, अ, अ, कमीशन बनाने के आधार पर, अ, अ, नए, नए सिरे से रिजर्वेशन करना होगा। लेकिन फॉर the time being माननीय उच्च न्यायालय ने यह भी आदेश दिया है कि जो रिजर्व सीट है उस पर चुनाव उसको जनरल करके ट्रीट करके आप रीनोटिफाई करके चुनाव कराइए।
तो आपको कितनी उम्मीद लगती है कि सरकार इतना बड़ा दांव खेलने को तैयार है? क्योंकि सरकार तो इशारा कर रही है कि वो supreme court में इस ऑर्डर जजमेंट को चुनौती देगी।
तो स-, हम सरकार को तो या किसी भी पक्ष को अधिकार है supreme court में चुनाव देने के लिए, लेकिन जो जजमेंट supreme court के चार पांच, अ, जजमेंट पर आधारित है उस पर तो नहीं लगता है कि supreme court इंटरफेयर करेगा, जहाँ तक हम समझते हैं, क्योंकि supreme court के ही ऑर्डर को, जजमेंट को जो bihar goverment और बिहार स्टेट कमीशन ने लागू नहीं किया था, उसको लागू करने के लिए highcourt ने रिट ऑफ मैंडमस इशू किया है।
सर, आपने तो एक पूरा युग देखा है कि 50 साल से ज़्यादा आपको सीनियर का गाउन पहने हुए हो गए, 30 साल से ज़्यादा आपको, अम, इतने सारे सीनियर एडवोकेट हुए हो गए और 50 साल से ज़्यादा आपको वकालत करते हुए हो गए। तो ऐसी स्थिति में आपको लगता है क्या चुनाव लटक रहा है?
देखिए, सरकार चाहे तो चुनाव हो सकता है, वो ऑप्शन है, क्योंकि री नोटिफाई करके, क्योंकि छः महीना का अंदर, जिसमें अब एक दो महीना बाकी है, के अंदर भी चुनाव कराने की वैधता सरकार को है।
लेकिन जब तक
तो हमें लगता है कि जो रिजर्व सीट है उसको जनरल नोटिफाई करके पुनः ऑब्जेक्शन लेके, नॉमिनेशन लेके सरकार चाहे तो चुनाव करा सकती है।
supreme court में मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का भी ऐसा ही मैटर आया था जिसमें रिजर्वेशन को लेकर जिच फंसी हुई थी, फच्चर फंसा हुआ था। supreme court ने कहा कि आप चाहें तो जनरल वाला इलेक्शन करा सकते हैं और जो नोटिफाइड हो गया है जनरल के उसमें वो ठीक है, लेकिन अगर रिजर्वेशन से कराना चाहते हैं तो आपको रुकना पड़ेगा और किसी भी ठोस वजह के बगैर चुनाव नहीं रोके जाने चाहिए, ये कोर्ट ने कहा था। तो आपको लगता है कि ठोस वजह तो इनके पास है नहीं अब,
वही जो supreme court ने कहा है उसी को पटना highcourt ने फॉलो किया है। इन्होंने कहा है चुनाव कराना चाहिए तो करा लीजिए, और कराना चाहिए ओनली रिजर्व सीट जो है उसको जनरल में कन्वर्ट करके, जनरल में करके फिर से नोटिफिकेशन करके लोगों से नॉमिनेशन लेके, हाँ, प्रक्रिया तो फिर से करनी पड़ेगी, नॉमिनेशन करना पड़ेगा, वो फिर से विड्रॉल का समय देना पड़ेगा, हाँ, प्रक्रिया फिर से करनी पड़ेगी।
तो फिर प्रक्रिया फिर से शुरू होगी।
लेकिन जो जनरल सीट है उसके साथ यदि करावे तो जनरल सीट के लिए तो पहले से प्रक्रिया पूरी है। लेकिन लगता है कि प्रैक्टिकल एस्पेक्ट इसका यही है कि पूरी प्रक्रिया पुनः किया जाए। देखिए, वार्ड के बारे में भी रिजर्वेशन है। वार्ड का किसी ने highcourt में चैलेंज नहीं किया है, ना highcourt का कोई निर्देश है कि वार्ड में कैसे रिजर्वेशन होगा। लेकिन जो प्रिंसिपल चेयरमैन और वाइस चेयरमैन मैंने पर लागू हुआ है और स्थापित किया गया है, डिसाइड किया गया है, मेरे अनुसार वो वह प्रिंसिपल वार्ड, ईच वार्ड पर भी लगना चाहिए, सेम प्रिंसिपल।
यानी एक बड़ा झटका तो बिहार में स्थानीय चुनावों के लिए प्रत्याशियों को जरूर लगा है, जिन्होंने लाखों रुपए अपने चुनाव प्रचार में खर्च कर दिए हैं। अब एक बार फिर अगर या तो सरकार supreme court में इसे चैलेंज करे, अगर supreme court भी कहता है कि नहीं आपको आयोग बनाना पड़ेगा और अलग से इंतजाम करना पड़ेगा, सारी प्रक्रिया शुरू से फॉलो करनी पड़ेगी, तब तो चुनाव लटक गए। और अगर सरकार चुनाव कराना चाहती है तो सभी वार्डों को बिना रिजर्वेशन के जनरल कैटेगरी में फिर से नोटिफाई करके प्रक्रिया फिर से शुरू करनी पड़ेगी, यानी नौ दिन चले अढ़ाई कोस। अब तो या तो चुनाव देर से होंगे और समय से होंगे तो बिना रिजर्वेशन के होंगे। कैमरामैन मृदुल के साथ संजय शर्मा, दिल्ली।